मेरा आपसे आग्रह रहेगा कि आप कृपया करके एक बार बहस में हिस्सा लीजिए। यहाँ बैठे हुए सारे विपक्ष के सदस्य इस बात को जानते हैं कि हमारे यहाँ रूल 235(7 में ये कहा गया है कि जब ये सदन चलेगा तो इस सदन के साथ साथ सबको अपनी सीट पर बैठना होगा, लेकिन वो बैठने का काम नहीं कर रहे हैं। महोदय, इस सदन में पहले भी इस प्रकार से हुआ है कि बिल हमेशा सप्लीमेंट्री बिजनेस के साथ इंट्रोड्यूस होते रहे हैं। आज ये विपक्ष ये नहीं कह सकता है कि इस बिल को लाने के लिए बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में नहीं कहा गया था। मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि 2 तारीख को बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की बैठक हुई थी। 2 तारीख को बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की बैठक में एजेंडा नंबर 1 जो था वो jammu kashmir रिजर्वेशन बिल का था और इस एजेंडा नंबर 1 में बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में जिसमें पक्ष और विपक्ष के सारे सदस्य बैठे हुए थे, वहां 2 घंटे का समय jammu kashmir रिजर्वेशन बिल को दिया गया। आज उस बिजनेस एडवाइजरी कमेटी को छोड़ करके अगर ये विरोध कर रहे हैं तो मैं ये कहना चाहूंगा ये केवल राजनीतिक विरोध है। इस विरोध का jammu kashmir से, jammu kashmir के नागरिकों से, jammu kashmir की जनता से कोई लेना देना नहीं है। महोदय, मैं ये भी कहना चाहूंगा कि इस देश में कांग्रेस को कम से कम ये समझना चाहिए कि कांग्रेस ने कभी भी इस देश की एकता के लिए, जो jammu kashmir के लिए जो कदम उठाना चाहिए था वो उठाने का काम नहीं किया। और 70 सालों में जो काम आपने नहीं किया वो अगर आज विषय को हमारे गृह मंत्री जी लेकर के आए हैं तो आपको साथ बढ़ के आना चाहिए, ना कि उसका विरोध करना चाहिए। महोदय, मैं ये कहना चाहूंगा कि when we enter into this august house, we take oath that we shall bear true faith and allegiance of the Constitution of India and we will uphold the sovereignty and integrity of India. और इसका तात्पर्य यह है कि भारत की एकता और अखंडता को पूरा करने के लिए, भारत में भारत की एकता और अखंडता को पूरा बनाए रखने के लिए हम सब लोगों को आज इस सदन में इस चर्चा में भाग लेना चाहिए। और इसलिए मैं पुनः एक बार विपक्ष को कहना चाहूंगा कि वो चर्चा में भाग लें। महोदय, हमारे देश में जो हमारा आर्टिकल 1 है, आर्टिकल 1 में देश के यूनियन और टेरिटरी को व्याख्या किया गया है और आर्टिकल 1 जो है उसमें jammu kashmir को भारत की यूनियन और टेरिटरी के रूप में व्याख्या किया गया है। और इसलिए अगर परमानेंट है तो आर्टिकल 1 है, अगर कोई टेम्परेरी आर्टिकल था तो वो Article 370 था। विपक्ष को यह समझना चाहिए कि जो प्रोविजनल था, प्रोविजनल क्यों रखा गया, उस समय की परिस्थितियां क्या थी। jammu kashmir में माननीय गृह मंत्री जी ने बताया, उस समय के जब jammu kashmir का भारत में विलय किया गया था, jammu kashmir के विलय में उस समय jammu kashmir के महाराजा ने उस विलय को करते समय ये कहा गया कि jammu kashmir भारत का भाग होगा, लेकिन उस समय की परिस्थिति के अनुसार इस विलय के लिए, उस समय की परिस्थिति के अनुसार इसको विलय करने के लिए जो तात्कालीन परिस्थिति थी, उस तात्कालीन परिस्थिति के हिसाब से ये 370 का एक टेम्परेरी प्रोविजन लाया गया। लेकिन जो भारत के अनुच्छेद 1 के अंतर्गत हमारे देश में हमारे समय में सदन इस बात का साक्षी रहा है कि समय समय पर विभिन्न भारत में हम लोगों ने अनेक प्रदेशों को शामिल करने के लिए इसी सदन के द्वारा एक मत होकर के प्रस्ताव पास किए गए हैं। मैं कांग्रेस के सदस्यों को ये याद दिलाना चाहता हूं कि 7 मार्च 1974 को सिक्किम को इस देश की टेरिटरी में जब शामिल किया गया था तो पक्ष और विपक्ष के सभी सदस्यों ने एक दिन के अंतर्गत उस प्रस्ताव को पारित किया गया था। विपक्ष के लोग ये भूले नहीं कि भारत की एकता और अखंडता का विषय है। मैं उनको ये भी कहना चाहता हूं कि 7/8/1975 को सिक्किम के 4 मार्च 1974 को सिक्किम को शामिल किया गया और उसके बाद हमारे देश में उसके बाद आगे भी ये प्रक्रिया जारी रही। उससे पहले 12 मार्च 1962 को 12 मार्च 1962 को गोवा, दमन दीव और यूनियन टेरिटरी को इसी सदन ने भारत की एकता और अखंडता के लिए व्याख्यात करते हुए एक मत से शामिल करने का काम किया था।